Welcome to my channel S K knowledge class. दोस्तों, आज की इस वीडियो में आपको सिखाऊंगा ग्राफ बनाने। अगर आप इस वीडियो को पूरा देख लेते हैं तो आप ग्राफ आज सीख जाएंगे, ठीक है ना। अगर आपको पूरा नहीं देखना है तो अभी बंद कर दीजिए वीडियो देखना, अभी ही बंद कर दीजिए, स्टॉप कर दीजिए। अगर देखना है तो आपको पूरा देखना है ताकि आप सीख जाएं, ठीक ठीक ना। देखिए दोस्तों, सवाल करें कि ग्राफीय विधि से हल करें, इसी प्रकार आपको दे देगा एग्जाम में पांच नंबर आज आपका कंप्लीट हो जाएगा, ठीक। समीकरण है three x plus two y बराबर फाइव, दूसरा समीकरण है two x minus three y बराबर सेवन, ठीक ना। दो समीकरण आपको दे देगा, एगो हम मान लिए समीकरण एक, समीकरण दो आपको भी मान लेना है। तो इसमें देखिए दोस्तों, ग्राफ खींचने से पहले आपको मान चाहिए, ठीक ना, x और y का मान चाहिए। तो x और y का मान हम निकालेंगे यहाँ आपके सामने लाइव। चलेंगे पहले समीकरण एक से, समीकरण समीकरण एक से लिख देना है, ठीक ना। एग्जाम में भी आपको पहले मान निकाल लेना है। समीकरण एक से, समीकरण एक क्या है, three x, three x plus two y बराबर फाइव, ठीक है ना। ध्यान से आपको देखना है। तो जब थ्री एक्स बराबर निकालेंगे दोस्तों तो क्या हो जाएगा, फाइव, ये प्लस में टू है तो उधर जाएगा तो माइनस टू वाई हो जाएगा, ठीक। और हमें x का मान निकालना है पहले, x बराबर क्या हो जाएगा, फाइव माइनस टू वाई, बटे में ये गुना में इधर है तो बटे में इधर तीन आ जाएगा। देखिए ये x के गुना में है, इधर आ गया तो भगा में हो जाएगा, अगर इधर भगा में रहता है तो उधर जाएगा तो गुना में हो जाता है, इधर प्लस में है उधर जाएगा तो माइनस हो जाएगा। इस क्रिया को आपको समझना होगा, ठीक ना। और पहले से आप लोग जानते होंगे माइनस प्लस का क्रिया, ठीक। अब दोस्तों क्या करना है, x और y का, ठीक है ना, टेबल बनाना है आपको। दो दो मान निकालना होता है, x का दो गो मान, y का दो गो मान, ठीक है ना। कुछ लोग तीन गो भी निकालता है तो घबराना नहीं है, दो गो से ही अगर आंसर निकल जाएगा तो फिर तीन गो निकालने का क्या जरूरत है, ठीक। अब इधर थोड़ा हम रफ करेंगे आपके सामने, आपको भी हो सकता है रफ करने करना, ठीक ना, आपको भी करना पड़े रफ, तो ध्यान से आपको देखना है। देखिए हमें x बराबर क्या निकला है दोस्तों कि पाँच माइनस दो वाई बटे तीन, ठीक। इसे रफ करेंगे इसलिए दोस्तों, ये जो है x बराबर पाँच घटा दो वाई बटे तीन। अब y के जगह ऐसा मान आपको रखना है कि दोस्तों ये y के जगह कुछ भी रख सकते हैं आप अपने इच्छा अनुसार, कुछ भी रख सकते हैं, जीरो रख सकते हैं, एक दो तीन चार पाँच, माइनस में भी एक, माइनस में दो, माइनस में तीन, कुछ और रख सकते हैं। बस आपको ध्यान ही देना है कि ऐसा मान रखना है कि तीन से माइनस प्लस करने के बाद तीन से पूरा पूरी कट के x का मान निकल जाए, यही आपको ध्यान में रखना है, ठीक, यही मेन पॉइंट है। तो हम यहाँ क्या करने वाले हैं दोस्तों, y के जगह दो रख, एक रखने वाले हैं, y की जगह एक, यहाँ y का टेबल है तो y की जगह एक रख दिए, तो क्या हो जाएगा, x बराबर पाँच घटा दो गुना y, y के जगह हम क्या रखे हैं, एक रखे हैं बटे तीन। देखिए पाँच घटा दो का दो बटे तीन, पाँच में से दो घटेगा तीन बटे तीन, कट गया एक बार में, एक किसका मान निकला, x का, x की जगह एक रख देंगे। ठीक, अब देखिए अगर यहाँ हम y के जगह दो रख देते तो दो दूनी चार, पाँच में से चार घटा एक बटे तीन आता, पूरा पूरी कटता नहीं कटता। इसलिए दोस्तों आपको ऐसा मान रखना है y के जगह कि जो बटे में जो भी संख्या रहे उससे पूरा पूरी कट जाए, इस बात को आपको ध्यान में रखना है। उसके बाद एक तो रख दिए, अब आपको दूसरा मान रखना है, कोई भी दूसरा मान रख सकते हैं आप, कुछ भी, ठीक है ना। एक तो रख दिए, एक छोड़ के आपको दूसरा मान रखना है। अगर दोस्तों हम तीन रख देते हैं तो तीन दूनी छः नहीं कटेगा, चार रखेंगे चार दूनी आठ, हाँ चार रख सकते हैं। क्यों, देखिए y के जगह अब की बार चार रखना है। क्यों दोस्तों, देखिए x बराबर है पाँच घटा दो गुना y, y के जगह क्या रखे हैं, चार, अब बटे में क्या है, तीन है, आपको पता है, ठीक। तो अब क्या हो जाएगा, ये पाँच घटा चार दूनी आठ बटे तीन। अब देखिए पाँच में से आठ घटेगा, माइनस का तीन बचेगा, अब बटे तीन, एक बार में कटा, लेकिन माइनस एक बार में कटा, क्योंकि माइनस है तो माइनस एक। अब की बार x का मान कितना निकला, माइनस एक, और y का मान चार रखे थे, दो गो मान निकल गया आपका, कंप्लीट हो गया। अब दूसरा समीकरण का निकालेंगे, ठीक है ना, लिखेंगे समीकरण दो से, इसीलिए हम बताए थे पहले ही कि वीडियो को पूरा आपको देखना है। समीकरण दो से, समीकरण दो आपका क्या है, समीकरण two x minus three y बराबर seven, two x minus three y बराबर सेवन, ठीक। अब निकालेंगे टू एक्स बराबर क्या हो जाएगा, सेवन प्लस सॉरी माइनस है तो इधर बराबर की बगल प्लस थ्री वाई हो जाएगा। X बराबर क्या हो जाएगा, x बराबर हो जाएगा सात प्लस तीन वाई, अब बटे में ही दो आ जाएगा क्योंकि गुना में है तो इधर भगा में आ जाएगा। अब हम x और y का फिर दो दो टेबल बना लेंगे, क्योंकि x और y का मान जब तक नहीं निकलेगा तो ग्राफ हम नहीं खींच सकते हैं। फिर उसी प्रकार रफ करेंगे, x बराबर क्या आया है, सात प्लस तीन वाई बटे दो, अब की बार बटे में दो है। फिर उसी प्रकार y के जगह आप कुछ भी मान रख सकते हैं, जीरो एक दो तीन, ऐसा मान रखना है कि हल हो जाए, दो से पूरा पूरी कट जाए। तो क्या करना है दोस्तों, आ, दो दो रख सकते नहीं, तीन, चार रख देंगे तो चार तिया बारह नहीं होगा, ठीक। तो ऐसा करते हैं माइनस का एक रख देते हैं, माइनस का एक हो जाएगा। हम बताए थे माइनस में भी आप रख सकते हैं। अब यहाँ देखिए कैसे हो जाएगा कि सात प्लस तीन माइनस का क्या रखे एक, वाई के जगह माइनस एक बटे दो। देखिए सात प्लस माइनस माइनस तीन एका तीन बटे दो। अब देखिए सात में से तीन घटेगा चार बटे दो, दो बार में कट गया, यानी कि x का वैल्यू यानी कि x का मान दो निकल गया। हम बताए ना माइनस का भी रख सकते हैं, माइनस दो माइनस तीन कुछ भी रख सकते हैं। बस आपको यह ध्यान देना है कि पूरा पूरी कट जाना चाहिए। अब अगला मान रखना है आपको, फिर क्या है सात प्लस तीन वाई बटे दो। अब y के जगह कुछ अगला मान रखिए ताकि पूरा पूरी कट जाए। अब की बार y के जगह y के जगह अब की बार माइनस तीन रखते हैं, तो सात प्लस तीन गुना y, y के जगह माइनस तीन रखते हैं बटे दो, y के जगह y के जगह माइनस तीन। अब देखिए हो जाएगा, ये हो जाएगा सात प्लस माइनस माइनस तीन तिया नौ बटे दो। अब देखिए सात में से नौ घटेगा तो माइनस दो बचेगा, क्योंकि कम में से ज़्यादा घट रहा है। अब बटे दो, दो एका दो, लेकिन माइनस है तो माइनस एक। अब की बार x का मान क्या निकल गया, माइनस एक, ठीक। अब जो दोस्तों ये दोनों मान निकला, समीकरण एक समीकरण दो, इसी मान को हम लोग ग्राफ पे खींचेंगे, ठीक ना। इससे पहले आपको जो है एक लाइन खींच लेना है एक्स अक्ष का और वाई अक्ष का, ठीक ना। जैसे कि दोस्तों ये जो क्षैतिज होता है यह आपका एक्स लाइन होता है मोटा वाला, ठीक है ना, और ये उधर जो होता है यह वाई अक्ष होता है, ठीक है ना। हम लाइन खींच लेते हैं फटाफट। अब देखिए दोस्तों हम जो है यहाँ x का लाइन खींच लिए, ये आपका हो गया x, x डैश देना है, फिर ये आपका हो गया y, ठीक है ना, और y डैश, ठीक है ना। दोनों लाइन आपको खींच लेना है ग्राफ पे पहले, ठीक है ना। अब क्या करना है दोस्तों, यहाँ जो है इसमें मान बैठाना है। ये आपका जीरो हो गया और आपका ये एक्स अक्ष इधर प्लस में होता है दायां साइड, ठीक है ना, दायां साइड। तो एक दो तीन चार पाँच छः सात, ठीक ना, प्लस में, प्लस लिखा नहीं जाता है, प्लस में ही है। फिर बायां साइड एक्स अक्ष आपका माइनस हो जाएगा, माइनस एक माइनस दो माइनस तीन माइनस चार माइनस पाँच माइनस छः, जहाँ तक चले जा सकता है ग्राफ कॉपी पे, ठीक है ना। ये उसके बाद आपका वाई वाला में नीचे माइनस में होता है, माइनस एक माइनस दो माइनस तीन, याद रखिएगा मोटा वाला लाइन पे लिखना है, माइनस चार माइनस पाँच माइनस छः, और ऊपर होता है प्लस एक दो तीन, चार, पाँच, छः, सात। अब जो है दोस्तों यहाँ ग्राफ पे मान देखना है। X एक है, y एक है, पहला समीकरण का देख रहे हैं, ऊपर नीचा देखना है, x एक y एक दोनों प्लस में है, तो देखिए ये x अक्ष है, इसका एक यहाँ है और y अक्ष के लिए भी एक यहाँ है। अब दोनों कहाँ मिल रहा है, एगो एगो यहाँ मिल रहा है, एगो यहाँ। देखिए ये y अक्ष और ये x अक्ष एक एक यहाँ मिल गया। उसके बाद इसको घेर देना है बिंदु को। उसके बाद है x माइनस एक और y चार, x माइनस एक यहाँ है ना, x माइनस एक y चार, y चार, y चार कहाँ है, y चार यहाँ है प्लस में, ये भी ध्यान देना है, x माइनस में है y प्लस में है, तो x माइनस में एक यहाँ है, y प्लस में चार यहाँ है, एक बिंदु आपका यहाँ हो गया। ठीक, अब ई बिंदु और ई बिंदु को आपको इंची से मिला देना है ध्यान से, ताकि पूरा पूरी लाइन मिल जाए। ठीक है ना, अगर पूरा पूरी नहीं मिलेगा तो आपका ग्राफ गलत हो जाएगा। आप पहले एक बार जो है ना ट्राई कर लीजिएगा पेंसिल से, ठीक, पेंसिल से, उसके बाद ही आप लोग पेन से बनाइएगा। ठीक है ना, देखिए हो गया, इस अच्छे से इसको बना देना है, बिंदु भी लिख देना है। ठीक है ना, उसके बाद समीकरण भी लिख देना है। बिंदु क्या था पहला, पहला था x एक y एक, यानी कि पहले x होता है फिर y, तो एक कोमा एक। दूसरा क्या था, माइनस एक कोमा चार, माइनस एक कोमा चार। उसके बाद जो समीकरण था पहला समीकरण, उस समीकरण को भी लिख सकते हैं। समीकरण पहला क्या था, three x plus two y बराबर फाइव, समीकरण लिख देना है three x plus two y बराबर फाइव और समीकरण एक, ठीक है ना। यह सब लिखने से आपको पूरा पाँच में पाँच नंबर मिलेगा, एक नंबर भी आपका नहीं कटेगा। ठीक, उसके बाद दूसरा समीकरण x दो वाई माइनस एक, x दो वाई माइनस एक, y जो है माइनस में है एक और x प्लस में है दो, तो x प्लस दो y माइनस एक यहाँ आ गया। ठीक, यह बिंदु। उसके बाद x माइनस एक y माइनस तीन, x x माइनस एक y माइनस तीन, देखिए x भी माइनस में, x माइनस एक, ठीक है ना, और y माइनस तीन, x माइनस एक y माइनस तीन यहाँ है, ठीक है ना, ई बिंदु। अब ई बिंदु और ई बिंदु को हमें मिला देना है, ठीक, ध्यान से मिला देते हैं, देखते हैं कहाँ पर कटता है, इसका आंसर क्या आता है। ठीक, मिला दिए, ठीक है ना। इसका भी बिंदु लिख देना आपको ताकि आपको पूरा नंबर मिले। इसका बिंदु था एक्स दो वाई माइनस एक, एक्स दो वाई माइनस एक यानी कि दो कोमा माइनस एक, उसके बाद एक्स माइनस एक, सॉरी हाँ ठीक है, एक्स माइनस एक वाई माइनस तीन, एक्स माइनस एक वाई माइनस तीन, ठीक है, ठीक है ना। और समीकरण दो था, समीकरण दो था आपका, यहाँ लिखा हुआ two x minus three y बराबर सेवन, लिख देना है two x minus three y बराबर सेवन, समीकरण दो, ठीक है ना। अब इसमें आंसर देखना है, आंसर कहाँ है, आंसर जहाँ समीकरण एक समीकरण दो कटा है ना वही आंसर होगा। तो ये एक्स एक्स वाला लाइन है, एक्स बराबर देखिए दो के थोड़ा आगे जाके कटा है, यानी कि दो पॉइंट दो लगभग मान सकते हैं। फिर ये वाई वाला अक्ष है, वाई के सामने देखिए कहाँ पे कटा है, समीकरण एक समीकरण दो को देखना है। तो y बराबर जो है ये आपका जीरो है, जीरो से ऊपर है, तो यानी कि जीरो पॉइंट कुछ हो सकता है, एक के नीचे है ना, ऊपरे है, तो यानी कि एक से कम में है, तो जीरो पॉइंट आठ लगभग मान सकते हैं आंसर, ठीक है ना। तो आप लोग बताइएगा कमेंट बॉक्स में आपका आंसर कितना निकला, ठीक है ना। यह ग्राफ पूरा पूरी नहीं कटा किसी भी मान पे, इसलिए जो इतना आंसर आया, ठीक है ना। तो इसी प्रकार आपको बनाना है ग्राफ, कोई भी डाउट हो तो कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं।